नमस्कार दोस्तों, Asardar tips में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको शुगर है तो कौन सी चाय पीनी चाहिए? ये सवाल बहुत से लोग करते हैं। दूध वाली चाय पीना डायबिटीज़ के मरीजों के लिए नुकसानदेह और फास्टिंग ब्लड शुगर को बढ़ाने वाला हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि डायबिटीज़ के मरीजों को कौन सी चाय पीनी चाहिए। दोस्तों, डायबिटीज़ में ब्लड शुगर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसे में दो चीज़ें सामने आती हैं, पहला खाली पेट ब्लड शुगर और दूसरा खाने के बाद आपका ब्लड शुगर। कुछ लोगों में फास्टिंग ब्लड शुगर अक्सर 100 mg के ऊपर होता है, जबकि इसे नीचे होना चाहिए। इस स्थिति को अगर लंबे समय तक मैनेज नहीं किया जाए तो ये डायबिटीज़ को असंतुलित कर सकती है। साथ ही ये इस बात का संकेत है कि आपका शरीर पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का प्रोडक्शन नहीं कर पा रहा है। तो चलिए ऐसे लोगों को कौन सी चाय पीनी चाहिए इस वीडियो में देखते हैं। तो पहला है गुड़हल की चाय यानी हिबिस्कस टी। हिबिस्कस टी या गुड़हल की चाय डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बहुत फायदेमंद है। इसके बायोएक्टिव गुण इंसुलिन के प्रोडक्शन को बढ़ावा देते हैं और फास्टिंग शुगर को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा ये ब्लड प्रेशर को कम करने में भी मददगार है। इस तरह ये कार्डियोवैस्कुलर बीमारी के खतरे को कम करने में भी मदद करती है। तो अगर आपका फास्टिंग ब्लड शुगर ज़्यादा रहता है तो आपको ये चाय ज़रूर पीनी चाहिए। दूसरा है तेज पत्ते की चाय। अगर आपको डायबिटीज़ है और आप इसे मैनेज करना चाहते हैं तो आपको तेज पत्ते की चाय पीनी चाहिए। इसके लिए चाय बनाते समय दो तेज पत्ता डालकर चाय को पकाएँ और फिर इसे पिए। इसमें vitamin A, vitamin B six और सी होता है। ये तीनों ही न्यूरोसेल्स की गतिविधि को प्रभावित करता है और इसके कामकाज को बेहतर बनाने में मदद करता है। साथ ही इसके एंटीऑक्सीडेंट शरीर में इंसुलिन के प्रोडक्शन को तेज करते हैं और शुगर पचाने में मदद करते हैं। इस तरह ये फास्टिंग शुगर को कम करने में मदद करता है। तीसरा है दालचीनी की चाय यानी सिनेमन टी। दोस्तों, दालचीनी की चाय फास्टिंग शुगर को कम करने में मददगार है। दालचीनी इंसुलिन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है और शुगर पचाने में मदद करता है। साथ ही दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि फास्टिंग ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है। ये चाय शुगर मेटाबॉलिज्म को तेज करता है और इसे पचाने में मदद करता है। चौथा है मोंगरा टी। मोंगरा टी या कहे कि सहजन के पत्तों की चाय फास्टिंग ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है। मोंगरा टी में कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शुगर को पचाने में मदद करते हैं, साथ ही इंसुलिन प्रोडक्शन को बढ़ाता है और फास्टिंग शुगर लेवल को भी कम करने में मदद करता है। पांचवा है जामुन के पत्ते की चाय। दोस्तों, जामुन के पत्ते की चाय फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल को कम करने के साथ ही डायबिटीज़ के कई लक्षणों को मैनेज करने में भी मदद करता है। दरअसल ये डायबिटीज़ का बहुत पुराना नुस्खा है जो कि आपके शुगर लेवल को कम करने में मददगार है। ये पैंक्रियाज के काम को तेज करती है और इंसुलिन के प्रोडक्शन को बढ़ाती है।
इससे फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल में कमी आती है तो डायबिटीज़ के मरीज़ इस चाय को ज़रूर पिएँ। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? इसमें मैंने पाँच चाय के बारे में बताया है, जो कि बहुत अच्छा है डायबिटीज़ के लोगों के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।